नमस्कार, आप सबका आपकी चैनल में स्वागत है। आज हम डिस्कशन करेंगे कुछ स्टॉक के बारे में जिसका सेटअप काफ़ी अच्छा दिख रहा है, उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले Disclaimer है, जो भी स्टॉक हम डिस्कशन करेंगे उसमें मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की राय नहीं है। आप सेटअप को समझने की कोशिश करें, ये सेटअप आपको नॉलेज, नॉलेज देगा आपको, एंड उसके बाद आप दूसरे सेटअप में ये चीज़ देखेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा एंड किस तरह से ट्रेड लेना है वो आपको समझ में आ जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला स्टॉक है वो है मार्क्सन्स फार्मा। मार्क्सन्स फार्मा का आप चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे ऑलरेडी एक अप ट्रेंड में है यहाँ पे, एंड आप देखेंगे तो यहाँ पे एक छोटा सा एक कंसोलिडेशन यहाँ पे हो रहा है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि एक अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में। तो ये स्टॉक आप ध्यान से देखेंगे तो काफ़ी अच्छा चार्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे एक बड़ी मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है। तो ये स्टॉक आप वॉच कर सकते हो, Marksans pharma. Next one, next one is GAIL India limited. GAIL India limited का आप देखेंगे तो ये भी आप यहाँ पे मैं आपको रेंज ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ। तो ये भी एक छोटी सी रेंज में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है एंड ये भी काफ़ी एक अप ट्रेंड में है स्टॉक। तो यहाँ पे भी एक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है आने वाले टाइम में एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग सेटअप है एंड स्टॉक ऑलरेडी एक बुलिश टेरिटरी में है, तो इसको भी आप वॉच आउट कर सकते हो। आप कैंडल को समझने की कोशिश करें, वॉल्यूम को समझने की कोशिश करें एंड उसके बाद किस तरह से मूवमेंट होता है उसको आप ऑब्जर्व करें। उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से आपको ट्रेड इनिशिएट करना है, राइट। मूव करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की ओर। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है हिम्मत सिंह का सेठ। हिम्मत सिंह का सेठ का आप चार्ट देखेंगे तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स आपको दिखेगा, बट यहाँ पे ये भी एक छोटी रेंज में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो ये स्टॉक भी काफ़ी एक अप ट्रेंड में यहाँ पे देखने को मिला है, वॉल्यूम भी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिला है। तो इसमें भी एक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में। तो ये स्टॉक भी आप वॉच कर सकते हो।
नेक्स्ट जो स्टॉक है डीसीएक्स सिस्टम। डीसीएक्स सिस्टम का आप चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे भी जबरदस्त वॉल्यूम देखने को मिला था एंड एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिला एंड यहाँ पे अभी एक साइडवेज मूवमेंट में यहाँ पे चल रहा है, तो इसमें आप वॉच आउट कर सकते हो। जैसे ही रेंज ब्रेक करता है तो उसके बाद एक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। तो रेंज यहाँ पे आप ड्रॉ कर सकते हो, राइट, इस तरह से। तो एक रेंज क्लियर होते ही यहाँ पे एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। Next one is next one is Jayant Agro. Jayant Agro का आप चार्ट देखेंगे तो ये भी एक कंसोलिडेशन फेज में चल रहा है, राइट। नो डाउट यहाँ पे दो बड़े रेड कैंडल देखने को मिले हैं, बट स्टिल यहाँ पे एक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में, तो आप इसको वॉच आउट कर सकते हो। Next one next one is Crest Venture. Crest Venture का आप चार्ट देखेंगे तो ये भी एक रेंज में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पे भी आप क्लोजली इसको ऑब्जर्व कर सकते हो। यहाँ पे भी एक मूवमेंट देखने को मिल सकता है। Next one is Rallis India. Rallis India का आप चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे भी एक बड़ा कैंडल आपको देखने को मिला था, ये वाला। उसके बाद यहाँ पे एक छोटी सी रेंज में यहाँ पे ट्रेड कर रहा था, वापस हमें एक बड़ी कैंडल यहाँ पे देखने को मिली। अगेन एक छोटी सी रेंज में यहाँ पे ट्रेड यहाँ पे कर रहा है, तो यहाँ पे भी आपको एक बड़ी कैंडल आपको देखने को मिल सकती है। आप इसको वॉच कर सकते हो आने वाले टाइम में। इसका सेटअप भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, तो आप इसको भी वॉच कर सकते हो। Next one is Kiri Industries. Kiri Industries का आप देखेंगे तो इसका भी सेम ही है चार्ट, जो कंसोलिडेशन यहाँ पे कर रहा है, तो इसमें भी एक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। अब जो तीन सेटअप है, अभी जो हम तीन स्टॉक डिस्कशन करेंगे उसमें थोड़ा सा डिफरेंट सेटअप आपको दिखेगा, जो मैंने टेलीग्राम में आप लोगों के साथ शेयर करा था केस स्टडी, कि जहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल शेयर करे थे एंड किस तरह से मूवमेंट आता है वो शेयर करा था, तो आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे इस तरह का जो सेटअप बन रहा है उसका मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा एंड उसके बाद आप डिसाइड करना कि क्या पॉसिबल हो सकता है यहाँ पे।
तो next stock is Khadim India. Khadim India का आप देखेंगे तो एक छोटी सी रेंज में यहाँ पे चल रहा है, राइट। आप इस तरह से देखेंगे तो आप मतलब वीसीपी कह सकते हो यहाँ पे, राइट। तो ये मतलब काफ़ी स्ट्रोंग होता है। आपने केस स्टडी देखी होगी तो आपको पता होगा, अगर नहीं देखी है तो आप wealthcreator7 करके टेलीग्राम चैनल है, मेरे लिंक आप डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप देखो कि किस तरह से ये सेटअप बनता है ना, उसके बाद ये मूवमेंट आता है, राइट। उस, उसको समझने के लिए ही मैंने शेयर करा था उसमें। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है एंड उसी तरह का एक सेटअप बनाया हुआ है, तो इसमें भी एक अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। तो ये स्टॉक भी आप वॉच आउट कर सकते हो। Next one is, next one is Lemon Tree. अब लेमन ट्री का भी आप देखेंगे तो सिमिलर टाइप है जो खादिम का देखा था वैसा ही, बट नॉट एग्जैक्टली सेम। तो ये भी एक यहाँ पे एक छोटी रेंज में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है एंड काफ़ी कंसोलिडेशन यहाँ पे हो रहा है। तो एक मूवमेंट यहाँ पे आपको ये रेंज जैसे ही क्लियर करता है तो एक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है एंड काफ़ी बड़ी कैंडल भी यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है, राइट। तो इसको समझने के लिए आप चालेत होटल का भी चार्ट देखेंगे, ओके, तो वो आपको पता चलेगा कि किस तरह से मूवमेंट हो रहा है। तो होटल स्टॉक में भी आप देख सकते हो किस तरह से मूवमेंट आ रहा है। तो लेमन ट्री होटल भी यहाँ पे सेटिंग अप हो रहा है, तो आप होटल स्टॉक भी आने वाले टाइम में आप वॉच आउट कर सकते हो, right. Next one, next one is TCI Express. इसका आप चार्ट देखेंगे तो ये काफ़ी टाइम से एक डाउन ट्रेंड में दिख रहा है आपको, राइट। यहाँ से आप देखेंगे ये जो टॉप लेवल है वहाँ से देखेंगे आप तो काफ़ी गिरावट आ चुकी है 1700 से 1300 तक। एंड यहाँ पे एक अच्छी कैंडल बनी थी, स्पाइक आया था, बट अगेन यहाँ पे एक छोटी रेंज में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो जैसे ही यहाँ पे रेंज क्लियर करता है तो एक अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। तो ये स्टॉक भी आप वॉच आउट कर सकते हो आने वाले टाइम में। तो ये थे कुछ 10 से 11 स्टॉक जो मुझे आने वाले टाइम में काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो आपको ये सेटअप कैसे लगे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। एंड अगेन मैं रिपीट करना चाहूँगा, जो भी स्टॉक यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ उसमें आप ब्लाइंडली बाय मत करें, इसको आप समझने की कोशिश करें, सीखने की कोशिश करें, ताकि आप दूसरे स्टॉक में देखेंगे तो वहाँ पे आपको ये यूज़फुल होगा, राइट। तो ये चीज़ आप ध्यान में ज़रूर रखें। तो आई होप आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा ये चार्ट डिस्कशन के ज़रिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।